साबुत अनाज से बनी roti सेहत के लिए बहुत ही फायदेमंद होती है। रोजाना लोग दिन में दो से तीन बार roti खाते हैं। इसमें काफ़ी मात्रा में फाइबर पाया जाता है जो भोजन को पचाने में काफ़ी मदद करता है। आज भी ग्रामीण इलाकों में दूध के साथ बासी roti खाना सबका पसंदीदा नाश्ता है। गर्मियों में तो खासकर लोग इसे खाना पसंद करते हैं। इन basi roti को खाने से भी शरीर को काफ़ी फायदा होता है। तो दोस्तों, आज इसी बात पर चर्चा करेंगे कि basi roti को दूध के साथ खाने से क्या क्या फ़ायदे मिलते हैं। सबसे पहला फ़ायदा होता है दोस्तों ब्लड प्रेशर में। basi roti खाने से हाई ब्लड प्रेशर की समस्या दूर होती है। रोजाना सुबह ठंडे दूध के साथ दो roti खाने से शरीर का रक्तचाप संतुलित रहता है। इसके अलावा ज़्यादा गर्मी के मौसम में भी इसका सेवन करने से शरीर का तापमान सही रहता है। जिन लोगों को डायबिटीज़ की परेशानी होती है, उन्हें हर रोज़ फीके दूध के साथ basi roti का सेवन करना चाहिए। इससे शुगर कंट्रोल में रहती है। दूध के साथ basi roti खाने से पेट की हर समस्या ठीक हो जाती है। रोज़ सुबह इसका सेवन करने से एसिडिटी की परेशानी नहीं होती और पाचन शक्ति भी ठीक रहती है। basi roti को दूध में डालकर खाने से हमारी हेल्थ से जुड़ी समस्या का हल हो जाता है और हम कई बीमारी से बच जाते हैं। और इसको खाने से कई लोग जो दुबले पतले होते हैं, उनका शरीर भी भर जाता है। तो दोस्तों, ये थे basi roti खाने के अनमोल फ़ायदे। उम्मीद है आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी तो अपने दोस्तों मित्रों के साथ इसको शेयर ज़रूर कीजिए ताकि वो भी इसका फ़ायदा उठा सके। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। आगे भी हम आपके लिए ऐसी स्वास्थ्यवर्धक जानकारी लेकर आते रहेंगे। तो जुड़े रहिए remedy updates के साथ। नमस्कार, धन्यवाद।